Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने, आपको याद होगा लास्ट Lecture मैंने एक बार सेंट्रल स्कीम्स पर Lecture बनाया था, आप जहां पर मैंने जितनी भी स्कीम्स न्यूज़ में उन सबको डिस्कस किया था। बट तभी कमेंट्स आने लगे कि सर स्टेट गवर्नमेंट की भी तो बहुत सारी स्कीम्स होती है, उसको भी आप डिस्कस करिए। तो यहाँ पर मैं आपको स्टेट गवर्नमेंट की जो भी स्कीम्स हैं जो रिसेंटली अभी दो तीन महीने विद इन थ्री मंथ्स जो न्यूज़ में रही हैं, क्योंकि एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, वो मैं यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ। मतलब न्यूली अपडेटेड स्कीम्स जो स्टेट गवर्नमेंट की उनको डिस्कस करूंगा। ऐसी 17 स्कीम्स मैं डिस्कस करूंगा, उसके बाद आपका सारा टॉपिक स्टेट गवर्नमेंट का भी हो जाएगा। तो अगर आप उस स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं ऐसी कौन सी स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम्स है जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, सबसे पहले स्टार्ट करता हूं मैं उड़ीसा से, क्योंकि उड़ीसा के स्टूडेंट्स बहुत सारे Lecture को देखते हैं। तो स्कीम का नाम है लक्ष्मी बस सर्विस स्कीम। ठीक है, सीधा क्वेश्चन आएगा, नेशनल लेवल पे भी क्वेश्चन आ सकता है, लक्ष्मी बस सर्विस स्कीम किस स्टेट ने लॉन्च की है? करेक्ट आंसर है उड़ीसा। और थोड़ा सा मैं डिस्क्रिप्शन बता दूं, इसमें आपको याद भी रहे। ये स्कीम जो है ऑफर रिलायबल और अफोर्डेबल पब्लिक ट्रांजिट सिस्टम, मतलब बस सर्विस प्रोवाइड कर रही है थ्रू आउट द उड़ीसा, और स्पेशली फोकस जो है इसका वो रूरल एरियाज में है। ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उड़ीसा के सीएम की इमेज भी बनी हुई है, सो इंपॉर्टेंट है नवीन पटनायक जी की। ठीक है, तो लक्ष्मी बस सर्विस सीधे याद रखना उड़ीसा और रूरल एरियाज को देखते हुए बड़ा अच्छा स्टेप है कि आप पब्लिक ट्रांजिट सिस्टम को, ट्रांसपोर्ट सिस्टम को बढ़ा रहे हैं। ओके, इससे एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी होता है ये। ओके, नेक्स्ट देखते हैं आमा उड़ीसा नवीन उड़ीसा। ओके, तो नाम से ही पता चल रहा है ये तो उड़ीसा की स्कीम होगी, बिल्कुल उड़ीसा की होगी क्योंकि नाम से ही पता चल रहा है। बट अभी पूछा जाएगा ये स्कीम किससे रिलेटेड है। ठीक है, ये स्कीम जो है to boost rural infrastructure, rural के जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बूस्ट करेंगे। ठीक है, प्लस प्रमोटिंग जगन्नाथ कल्चर, जो जगन्नाथ कल्चर है उसको प्रमोट किया जाएगा यहां पर अक्रॉस उड़ीसा। कैसे? By distributing funds for panchayat development, panchayat development को फंड्स दिए जाएंगे जिससे कि साइट डेवलपमेंट हो सके। तो बड़ी अच्छी बात है, जगन्नाथ कल्चर को प्रमोट करने की बात की जा रही है, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रमोट की जा रही है अंडर अमा उड़ीसा नवीन उड़ीसा के अंदर। ठीक है, ये दोनों इंपॉर्टेंट स्कीम है उड़ीसा गवर्नमेंट की जो अभी न्यूज में चल रही है। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्टेट में आते हैं हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की स्कीम देखिए, मुख्यमंत्री सुख आश्रय योजना। याद रखिए मुख्यमंत्री सुख आश्रय योजना किस स्टेट की है? हिमाचल प्रदेश की है, पहले तो ये याद रखना है। आगे ये स्कीम में क्या है? To provide comprehensive support to orphans. Orphans जो होते हैं बच्चे, याद ऑर्फेंस जो लोग हैं स्पेशली एबल चिल्ड्रन हैं उनके लिए, डेस्टिट्यूट वुमेन्स हैं, एडरली जो एजेड लोग हैं, इंडिविजुअल्स हैं, उन सबको यहाँ पर याद रखिए सपोर्ट प्रोवाइड करेगी सरकार हिमाचल प्रदेश, है ना, इन हिमाचल प्रदेश। तो ये स्कीम जो है ये इनके लिए एक तरीके से आप कह सकते हैं मार्जिनलाइज सेक्शन जो होता है, ठीक है, उनकी हेल्प करने के लिए आप यहाँ पर देख रहे हैं हिमाचल प्रदेश ने ये स्कीम लॉन्च की है। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट है वन मित्रा स्कीम। नाम से पता चल रहा है फॉरेस्ट से रिलेटेड होगी वन मित्रा स्कीम। बिल्कुल ये स्कीम हिमाचल प्रदेश की है और स्कीम का याद रखिएगा एजेंडा क्या है, to strengthen the participation of local communities. Local communities का पार्टिसिपेशन मजबूत किया जाए, अच्छा किया जाए, किस लिए, जिससे कि प्रोटेक्शन, कंजर्वेशन एंड डेवलपमेंट हो सके। किस जगह का, फॉरेस्ट एरियाज का। तो जो हिमाचल प्रदेश के फॉरेस्ट एरियाज हैं उनको डेवलप करने के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ये वन मित्र स्कीम लॉन्च की गई है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट कौन सा है, मुख्यमंत्री लोक सेवा आरोग्य योजना। इंपॉर्टेंट है, जो लोग स्टूडेंट्स असम से देख रहे हैं, ठीक है, आपको ये स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि असम गवर्नमेंट की ये स्कीम है। ये स्कीम का मैं एजेंडा बता देता हूं। यहां पर आपको फाइनेंशियल हेल्थ कवरेज दी जाएगी। किसको बता रहा हूं, किसको दी जाएगी, पांच लाख रुपए तक का आपको फाइनेंशियल हेल्थ कवरेज मिलेगी पर फैमिली पर ईयर, पांच लाख रुपए तक का। किनको, to all the Assam government employees, जो भी असम के गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हैं, पेंशनर्स हैं और जो भी डिपेंडेंट्स हैं, ठीक है, उन सबको याद रखिएगा सरकार फाइनेंशियल हेल्थ कवरेज प्रोवाइड करने वाली पांच लाख रुपए पर फैमिली पर ईयर। ठीक है, तो आपको रखना असम गवर्नमेंट की स्कीम है। सीधा ऑप्शन लिख के आएगा ये स्कीम किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च की है, मुख्यमंत्री लोक सेवा, लोक सेवक आरोग्य योजना। You have to mark the answer, that is Assam. Okay, next scheme में आते हैं ई कैबिनेट सिस्टम। ये तो आएगा क्वेश्चन, ई कैबिनेट सिस्टम किस स्टेट ने लॉन्च किया है, सोचोगे भी नहीं, नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है, त्रिपुरा ने लॉन्च किया है। नाम से पता चला ई कैबिनेट मतलब गवर्नेंस, हम ई गवर्नेंस की बात कर रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट होगी, ठीक है, डिजिटलाइजेशन होगा गवर्नमेंट सर्विसेज की और इंफॉर्मेशन की। तो एक तरीके से e cabinet system e governance की बात कर रहा है, ठीक है। तो अच्छी बात है कि डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रमोट करेंगे, उसकी डेवलपमेंट होगी, है ना, गवर्नमेंट सर्विसेज और जो गवर्नमेंट की इंफॉर्मेशन है उसको जितना हो सकेगा याद रखिएगा इलेक्ट्रॉनिकली प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो ई गवर्नेंस का एक बहुत बड़ा स्टेप है e cabinet system. Okay, next है युवा त्रिपुरा, ठीक है, नतुन त्रिपुरा, आत्मनिर्भर त्रिपुरा। फिर से बोल रहा हूं मैं, युवा त्रिपुरा, नतुन त्रिपुरा, आत्मनिर्भर त्रिपुरा। नाम से पता चला है त्रिपुरा की ही होगी, बिल्कुल त्रिपुरा गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, बट ये इनिशिएटिव है किसका? ये इनिशिएटिव है Tripura industry development corporation limited का, TIDCL का ये इनिशिएटिव है। इस इनिशिएटिव के अंदर यूथ को एंकरेज किया जाएगा to set up industrial and business unit, कि यूथ अपने इंडस्ट्रियल और बिजनेस यूनिट्स को सेटअप कर सके, उसके लिए एंकरेज किया जा रहा है अंडर this scheme, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट आते हैं हार्टलैंड त्रिपुरा। नाम से पता चला हार्टलैंड त्रिपुरा मतलब अगेन त्रिपुरा की स्कीम होगी, बिल्कुल सही है, बट यहां पर एम्प्लॉयबिलिटी और स्किल्स बढ़ाई जाएंगी, मतलब एम्प्लॉयबिलिटी की अपॉर्चुनिटीज बढ़ाई जाएगी, स्किल्स दी जाएगी किनको, यूथ ऑफ त्रिपुरा को। तो ऑफकोर्स स्किल डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, एम्प्लॉयमेंट की बात कर रहे हैं इन त्रिपुरा। ओके, तो हार्टलैंड त्रिपुरा भी आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट स्टेट आते हैं, that is Uttarakhand. Okay, Uttarakhand Rozgar Prayag portal, याद रखिए रोजगार प्रयाग पोर्टल, ये क्या है? नाम से पता चला रोजगार मतलब एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड होगा, बिल्कुल।
द पोर्टल फॉर यूथ, याद रखिएगा ये किसके रोजगार मतलब यूथ के लिए पोर्टल होगा बिल्कुल। Aims to provide employment opportunities, मतलब जो एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज है वो इस पोर्टल में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, in Uttarakhand in a single portal, मतलब एक सिंगल पोर्टल में लोगों को एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज चाहिए है, देखना है आपके स्किल के अकॉर्डिंग क्या क्या एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज हैं, वो सब आप इस पोर्टल में जाकर, एक सिंगल पोर्टल में जाकर देख सकते हो। उत्तराखंड स्टेट ने ये लॉन्च की है, ठीक है। उत्तराखंड के गवर्नर का नाम और उत्तराखंड के सीएम का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, उत्तराखंड के सीएम और उत्तराखंड के गवर्नर का नाम। ओके, नेक्स्ट आते हैं that is Nand Gaura Yojana portal for girls. याद रखिएगा ये नंद गौरा योजना पोर्टल फॉर गर्ल्स ये क्या है, ये भी लॉन्च किया है उत्तराखंड ने। बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर। जैसे आपको पता होगा जो जेंडर रेशियो है, ठीक है, मेल का ज़्यादा होता है, फीमेल कम होती है, उसको बराबर करना है, उसको इंप्रूव करना है और गर्ल्स की एजुकेशन को प्रमोट करना है through this Nand Gaura Yojana portal for girls के थ्रू उत्तराखंड ने ये लॉन्च किया है। कैसे? इसमें सरकार क्या कर रही है, फाइनेंशियल असिस्टेंस देगी, पैसा प्रोवाइड करेगी, ठीक है, कि और पैसा प्रोवाइड करेगी जिससे कि गर्ल्स का जो रेशियो है, मतलब जेंडर रेशियो है, वो बेटर हो सके और गर्ल्स की एजुकेशन बेटर हो सके। कैसे? सरकार यहाँ पर अगर कोई भी लड़की पैदा होती है तो उसको ग्यारह हज़ार रुपये, याद रखिएगा, आपको at the time of girl child मिलेगा। प्लस जब वो लड़की ट्वेल्थ पास कर लेगी तो आपको फिफ्टी वन थाउजेंड रुपीज़ मिलेगा। तो कितनी अच्छी बात है कि बच्ची पैदा होने पे भी आपको ग्यारह हज़ार मिल रहा है और जब ट्वेल्थ पास हो जाएगी तो फिफ्टी वन थाउजेंड मिलेंगे, जिससे कि जेंडर का जो याद रखिएगा रेशियो है वो बेटर इंप्रूव हो सके और गर्ल्स की एजुकेशन भी प्रमोट हो सके। तो it's one of the good step, ऐसे स्टेप्स लेने चाहिए जिससे कि गर्ल्स की इंप्रूवमेंट हो। इंस्टेड ऑफ रिजर्वेशन आप ऐसे स्टेप्स ले सकते हैं, ठीक है, कि आप एजुकेशन में ये सब चीज़ों पर हेल्प करें। ओके, नेक्स्ट है सीएम ग्रिड स्कीम। सीधा पूछा जाएगा सीएम ग्रिड स्कीम किस स्टेट ने लॉन्च की है? योगी आदित्यनाथ का state, that is Uttar Pradesh ने लॉन्च की है। इसका दूसरा नाम फुल फॉर्म जो है वो देख लेते हैं, chief minister green road infrastructure development scheme, ये पूरा नाम है इस स्कीम का, लेकिन एग्जाम में आएगा आपके लिखा हुआ सीएम ग्रिड स्कीम। ओके, ये स्कीम मैं बता दूं आपको, पता होगा आज में अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, तो अर्बनाइजेशन बढ़ेगा तो रोड तो लिमिटेड है, तो यहाँ पर जो टारगेट है कि आप रोड नेटवर्क्स को एनहांस करें, है ना, ट्रैफिक फ्लो है उस वो बढ़ने वाला है, उसको मैनेज करेंगे, रोड बढ़ेगी तो ट्रैफिक फ्लो भी मैनेज हो सकेगा। तो ये एजेंडा जो सीएम ग्रिड स्कीम है वो एक तरीके से रोड के डेवलपमेंट के, ट्रैफिक को डेवलप करने, मैनेज करने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है, ठीक है। इसमें सरकार ने अभी याद रखिएगा स्कीम में 500 करोड़ रुपए एड ऑन भी किए हैं और जो urban road infrastructure development agency है, ठीक है, वो सेटअप की गई है to implement the scheme on the ground, कि स्कीम को ग्राउंड में इंप्लीमेंट करने के लिए urban road infrastructure development agency भी स्टैब्लिश की गई है। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है, this is one of the favourite, मेरे को बड़ा अच्छा लगा राजस्थान का initiative, I start talent connect portal, ठीक है। ये पोर्टल मुझे बड़ा अच्छा लगा, क्यों? राजस्थान ने कितना अच्छा किया है, देखिए यहाँ पे ये यूजर फ्रेंडली पोर्टल है। Let us suppose मुझे जॉब चाहिए, ठीक है, तो मैं हुआ जॉब सीकर, ठीक है, और जिसको जॉब प्रोवाइड करना है वो हुआ जॉब प्रोवाइडर, ठीक है। तो जिसको जॉब प्रोवाइड करना है वो अपनी जॉब प्रोवाइड करे, जिसको जॉब सीकर है, जिसको जॉब चाहिए वो, वो दोनों जन इस पोर्टल में आएंगे, ठीक है, और आपके पास जो स्किल होगी, जो भी आपके ग्रेजुएशन होंगे, जो भी चीज़ें होंगी वो आप प्रोवाइड करेंगे कंपनी को जो चाहिए होगा वहाँ से उनको डायरेक्टली आप वो आपको हायर कर लेंगे। कहने का मतलब यहाँ पर जो हायरिंग है ना वो प्रोसेस बड़ा स्ट्रीमलाइन हो जाएगा, जिसको जॉब चाहिए वो भी वहाँ पे जाए, जिसको जॉब देनी वो भी वहाँ पर जाए, तो आपको बेटर टैलेंट मिल सकेगा, ठीक है। तो कंपनीज अपनी जॉब ओपनिंग डिटेल्स वगैरह सब मेंशन कर देगी, उसके अकॉर्डिंग उस पोटेंशियल कैंडिडेट से अप्लाई करेंगे और इससे हायरिंग प्रोसीजर जो होगा बड़ा स्ट्रीमलाइन हो जाएगा। तो it's one of the good initiative taken by Rajasthan, okay. तो ऐसे इनिशिएटिव्स होने चाहिए जॉब के लिए, ठीक है। नेक्स्ट जो है that is, uh, Swayampurna ई बाजार। स्वयंपूर्णा ई बाजार क्या है? ये इनिशिएटिव है गोवा का। भाई गोवा ने क्या कर दिया है, देखिए गोवा ने एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाया है जहां पर अपने प्रोडक्ट्स को all over India sell out किया जा सकता है। कौन सेल आउट कर सकते हैं, याद रखिएगा जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, ठीक है, गोवा के, वो अपने प्रोडक्ट्स बनाएंगे तो आप अक्रॉस इंडिया सेल आउट कर सकते हैं। इस पोर्टल में आप अपने प्रोडक्ट्स को एड ऑन कर सकते हैं, ठीक है। लोकल आर्टिसंस, याद रखिएगा, वुमेन्स ऑफ गोवा, ये सारे अपने जो प्रोडक्ट्स बनाएंगे इस पोर्टल में आप अपलोड करिए, यहाँ से लोग बाय करेंगे और अपने प्रोडक्ट्स को आप प्रोवाइड कर सकते हो। तो ये एक प्लेटफॉर्म जो है वो गवर्नमेंट ने बना के दिया है, ओके। नेक्स्ट है that is hoc system. ये हॉक सिस्टम क्या है, फुल फॉर्म है hostile activity watch kernel system, ठीक है। ये केस है कर्नल, केस है कर्नाटका का ये सिस्टम है। ये एक स्पेशलाइज्ड सॉफ्टवेयर प्लेटफॉर्म है जहां पर मॉनिटर किया जाएगा all aspects of forest and wild life crime. जो भी फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ के क्राइम होते हैं उसको प्रॉपरली यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर है जिससे निगरानी में रखा जाएगा, एक तरीके से मॉनिटर किया जाएगा। जितने भी वाइल्ड लाइफ क्राइम्स हैं या तो जितने भी एस्पेक्ट्स हैं फॉरेस्ट के, वो सारी चीज़ें इस, याद रखिए सॉफ्टवेयर पे मॉनिटर होती रहेंगी। कर्नाटका ने लॉन्च किया है, ठीक है। नेक्स्ट है समाधान स्कीम। समाधान करना है, तमिलनाडु का इनिशिएटिव है समाधान स्कीम। मैं बता दूं इस, इसका एम क्या है। इसका एम है जो लॉन्ग स्टैंडिंग डिस्प्यूट्स या डिस्प्यूट्स हैं, कौन से डिस्प्यूट्स मैं बता रहा हूं, जो टैक्स से रिलेटेड डिस्प्यूट्स हैं, टैक्स अपील्स, टैक्स डिस्प्यूट्स जितने भी हैं, याद रखिएगा, जो कि एक पार्टी ट्रेडर और दूसरा स्टेट कमर्शियल टैक्स डिपार्टमेंट के साथ जो भी डिस्प्यूट्स चल रहे हैं उनको रिजॉल्व करने के लिए, उनको एड्रेस करने के लिए समाधान स्कीम तमिलनाडु गवर्नमेंट ने लॉन्च की है, ठीक है। तो याद रखिएगा जो स्टेट कमर्शियल टैक्स डिपार्टमेंट है और जो ट्रेडर्स हैं उनके बीच में टैक्स के रिलेटेड जो डिस्प्यूट्स हैं वो समाधान स्कीम के थ्रू सॉल्व करने के लिए तमिलनाडु ने लॉन्च किया है, ठीक है। सिक्सटीन्थ डॉक्टर पुनीत राजकुमार हृदय ज्योति योजना, ये स्कीम भी कर्नाटका गवर्नमेंट ने लॉन्च की है। ये स्कीम इस, ये है, याद रखिए, स्कीम के अंदर इमरजेंसी डिवाइसेस इंस्टॉल किए जाएंगे पब्लिक प्लेसेस में, ठीक है। Let us suppose किसी पब्लिक प्लेस में आपको हार्ट अटैक आ जाता है, ठीक है, है ना, आपको कोई इश्यूज आते हैं हार्ट से रिलेटेड, तो आप उस, अ, इमरजेंसी डिवाइस को प्रेस कर सकते हैं। उससे क्या होगा, आपको तुरंत, मतलब हार्ट अटैक की वजह से लोगों की डेथ हो जाती है क्योंकि, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, with in crucial response time पर आपको एम्बुलेंस वगैरह वहाँ पर ईजिली पहुंच जाएगी और आपकी जान बच सकती है, ठीक है। उसके लिए कर्नाटका गवर्नमेंट ने ये इनिशिएटिव लॉन्च किया है हार्ट पेशेंट्स के लिए, पब्लिक प्लेसेस में ऐसे इमरजेंसी डिवाइसेस लगाए जाएंगे, ओके।
नेक्स्ट है ए हेल्थ प्रोग्राम। ए क्या, ए हेल्थ प्रोग्राम, ये स्कीम जो है, प्रोग्राम जो है झारखंड ने लॉन्च किया। फुल फॉर्म में बताता हूँ। ए से है accredited agent for expansion of health and livestock production, ये इसका फुल फॉर्म है, ठीक है। अब इसमें है क्या, बहुत सिंपल सा है। यहाँ पे वुमेन को देखो जॉब भी मिल रही है, वुमेन एम्पावरमेंट भी हो रहा है। कैसे, इस यहाँ का काम क्या है, वुमेन को एम्पावर करना। कैसे, वुमेन को हम यहाँ पर बनाएंगे एजेंट्स, रिकॉग्नाइज एजेंट्स, मतलब जो एक्रीडेटेड एजेंट्स होते हैं ये बनेंगी वुमेन्स, ठीक है। अभी एजेंट्स बन गई, इनका काम क्या रहेगा, इन एजेंट्स का काम रहेगा, याद रखिएगा जैसे भी जो भी लाइव स्टॉक में डिसीज कंट्रोल के रिगार्डिंग इनको स्किल्स दी जाएंगी, ये उसके अकॉर्डिंग वर्क करेंगी। एनिमल टैगिंग में ये लोग जाकर रोल प्ले करेंगी, लाइव स्टॉक का जो इंश्योरेंस कराना है उसमें रोल प्ले करेंगी। तो सारा काम कौन करेंगी, वुमेन्स करेंगी। तो एक्रीडेटेड जो एजेंट है वो बनेंगी वुमेन्स, और ये एक तरीके से लाइव स्टॉक के लिए वर्क करेंगी वुमेन्स। ओके, तो ये था इनिशिएटिव बाय झारखंड। ओके, तो आपने देखा होगा बड़े अच्छे अच्छे इनिशिएटिव्स मैंने बताए जो स्टेट गवर्नमेंट्स ले रही हैं, है ना। याद रखिए ये भी सारे इनिशिएटिव्स न्यूज़ में थे, इसलिए मैंने आपको सारे कवर किए हुए हैं। पिछले तीन मंथ्स में ये सारे इनिशिएटिव्स न्यूज़ में थे और एग्जाम में इन्हीं से क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। ओके, तो यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट की भी स्कीम्स बता दी, जैसे मैंने प्रॉमिस किया था सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ साथ स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम्स भी मैंने आपको कवर करा दी हैं। ओके, अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो, जहां पर आपको सारी चीज़ें एक जगह पर मिल गई हो, जैसा मैं हमेशा प्रोवाइड करता हूं, सो आप हमें कुछ डोनेट करना चाह रहे हो तो ये हमारा क्यूआर कोड है, PhonePe, Paytm, Google Pay number भी मेंशन है। अगर आप चाहते हैं तो आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, आपकी हेल्प हो रही है, आप सेलेक्ट हो रहे हो, आपके मार्क्स अच्छे आ रहे हो, आपको अच्छा लग रहा हो, you can contribute. अगर आप नहीं भी करोगे कोई बात नहीं, वीडियो को लाइक भी कर सकते हो, उससे भी हमारी हेल्प होती है। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखना, आपको आगे भी हमारे ऐसे नोटिफिकेशंस, ऐसे लेक्चर्स आते रहेंगे, ठीक है। और एक खास बात मैं आपको बता दूं, अगर आप याद रखिएगा हमारे कोर्सेज बाय करना चाहते हो, जिस तरह मेरी क्लासेस है Current Affairs की, सारा पूरा Current Affairs आपको मेरे Application में मिल जाएगा, Current Affairs अदर सब्जेक्ट्स भी मिल जाएंगे। आप सोचिए सब्जेक्ट्स भी इतने जल्दी कम टाइम पे मैं आपको कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। तो सब्जेक्ट्स वगैरह आप सब बाय करना है तो अभी 90% तक ऑफ चला है, 20% एक्स्ट्रा है, प्लस 70% मैंने ऐप पे दे रखा है, 90% तक ऑफ है। दिवाली 20 कोड है, है ना। ये ऑफर मैंने 24 नवंबर तक एक्सटेंड कर दिया है, तो तुरंत जाकर इस ऑफर को आप अप्लाई कर लो, ठीक है। आपको मेरी बुकलेट्स में भी ऑफर मिल रहा है, मैं करीबन 14 बुकलेट्स जो हैं वो प्रोवाइड कर रहा हूँ, हैंड रिटन बुकलेट्स। याद रखिएगा सारी बुकलेट्स जो हैं आप इनको ऑर्डर कर सकते हो। इनको ऑर्डर करने के लिए करना क्या है, आपको नीचे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। प्लस इवन ये हैंड रिटन नोट्स हैं, आप चाहो तो Application से भी बाय कर सकते हो। Application का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, नाम है Dewashish Classes. ओके, तो आप ऐप को जाकर तुरंत बाय करो, ठीक है। ऐप पे जाकर बाय करो, वहां पर कूपन कोड भी लग जाएगा। Application का नाम Dewashish Classes है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, सारे नोट्स अवेलेबल हैं, तो देर मत करो वरना ये ऑफर चला जाएगा। यूपीएससी की प्रिपरेशन करो, याद रखिएगा प्रॉपर मेंस की क्लासेस, नोट्स वगैरह सब कुछ मिलेगा आपको। करना क्या है, करना है Application को विजिट करना है। कम कॉस्ट में इतनी अच्छी पढ़ाई आपको कहीं नहीं मिलेगी जो कम कॉस्ट में चीज़ें प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। सो I hope आप इन चीज़ों को ज़रूर एनरोल करेंगे। इसका PDF मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने मेंशन कर रखा है, तो आप तुरंत जाकर याद रखिएगा आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप को। कोई डाउट क्वेरी वो भी आप बताइए, हम आपके डाउट क्वेरी को भी रिजॉल्व करेंगे। I hope आपको लेक्चर समझ में आया होगा, बना भी होगा, और प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए, इसमें हमें आगे के लेक्चर्स का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।